हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे संपूर्ण नाटक और नाटककार का भाग दो, जैसा कि पिछली वीडियो में हमने भाग एक देखा था। तो दोस्तों, यह हिंदी साहित्य के संपूर्ण नाटकों का संग्रह है। यदि आप K V S, T G T, P G T, C T E T, U G C net, SET, T E T, D S S B, R P S C या ऐसी कोई भी गवर्नमेंट प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं जिसमें हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और tayarikarlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों, यदि आप हिंदी साहित्य, हिंदी गद्य विधाओं से संबंधित अन्य वीडियोज़ या प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं या किसी भी exam से संबंधित प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के चैनल, इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्लेलिस्ट है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट है, तो आप एक बार उन्हें ज़रूर देखें। तो दोस्तों चलिए आइए देखते हैं संपूर्ण नाटक और उनके नाटककारों के नाम। अट्ठारह सौ अट्ठानवे किशोरीदास वाजपेयी, अठारह सौ अट्ठानवे से उन्नीस सौ इक्यासी, काव्य नाटक है तरंगिणी। फिर है अठारह सौ अट्ठानवे गोविंद वल्लभ पंत, अठारह सौ अट्ठानवे से उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, प्रहसन कंजूस की खोपड़ी, उन्नीस सौ तेईस में ऐतिहासिक नाटक है इनका राज मुकुट, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में भाव नाटक है वरमाला, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में अंतःपुर का छिद्र उन्नीस सौ चालीस, सामाजिक नाटक है इनका अंगूर की बेटी उन्नीस सौ सैंतीस, सुहाग बिंदी उन्नीस सौ उनचास, पौराणिक नाटक है ययाति उन्नीस सौ इक्यावन। अगले हैं अठारह सौ निन्यानवे भगवती प्रसाद वाजपेयी, ग्यारह अक्टूबर अठारह सौ निन्यानवे से आठ मई उन्नीस सौ तिहत्तर, छलना उन्नीस सौ उनतालीस। फिर है अठारह सौ अट्ठानवे में बलदेव प्रसाद मिश्र, बारह सितंबर अठारह सौ अट्ठानवे से चार सितंबर उन्नीस सौ पचहत्तर, मीराबाई उन्नीस सौ सत्तानवे, नंदविदा उन्नीस सौ, शंकर दिग्विजय एम ए की पाठ्य पुस्तक उन्नीस सौ बाईस, असत्य संकल्प स्कूली पाठ्य पुस्तक उन्नीस सौ अट्ठाईस, वासना वैभव स्कूली पाठ्य पुस्तक उन्नीस सौ अट्ठाईस, समाज सेवक स्कूली पाठ्य पुस्तक उन्नीस सौ अट्ठाईस, मृणालिनी परिचय स्कूली पाठ्य पुस्तक उन्नीस सौ अट्ठाईस, विचित्र विवाह उन्नीस सौ बत्तीस, क्रांति शंकर दिग्विजय का रूपांतरण उन्नीस सौ यह इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1900 में बेचन शर्मा उग्र, 1900 से उन्नीस सौ सड़सठ महात्मा ईसा 1922, चुंबन 1937, डिक्टेटर 1937, गंगा का बेटा 1940, उज्बक चार बेचारे, आवास, अन्नदाता, माधव महाराज महान। फिर है 1900 में राम वृक्ष बेनीपुरी, 23 दिसंबर 1900 से 9 सितंबर 1968, अम्बपाली 1941 से इकतालीस में छियालीस, उन्नीस सौ इकतालीस से छियालीस पात्र हैं अरुण ध्वज, भगवान बुद्ध, आनंद, अजातशत्रु, सुनीध, बसकार, अम्बपाली, मधुलिका, सुमना, पुष्पगंधा, चयनिका। सीता की माँ 1948 से 1950, संघमित्रा 1948 से 1950, अमर ज्योति 1951, तथागत सिंह सिंहल विजय, शकुंतला रामराज नेत्रदान 1948 से 1950, गांव के देवता, नया समाज विजेता उन्नीस सौ तिरपन, बैजू मामा उन्नीस सौ चौरानवे, शमशान में अकेली अंधी लड़की के हाथ में अगरबत्ती 2012 इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1900 में सुमित्रा नंदन पंत, 20 मई 1900 से 28 दिसंबर 1977, ज्योत्सना अन्योपदेशिक नाटक है। फिर है 1903 में भगवती चरण वर्मा 1903 से 1981 ईस्वी, वसीयत रुपया तुम्हें खा गया। फिर है 1903 में लक्ष्मी नारायण मिश्र, 17 दिसंबर 1903 से उन्नीस सौ सतासी ईस्वी, इनके नाटक हैं अशोक 1926 ऐतिहासिक नाटक है, सन्यासी 1930 इसके सन्यासी के पात्र हैं मालती विश्वकांत, राक्षस का मंदिर 1931 इसके पात्र हैं ललिता, मुक्ति का रहस्य 1932 पात्र हैं आशा देवी, राजयोग 1933, सिंदूर की होली 1933 पात्र हैं मनोरमा चंद्रकांता, आधी रात 1936, गरुड़ ध्वज 1945, अग्निमित्र का शासनकाल, नारद की वीणा 1946, चित्रकूट 1946, बलराज स्वतंत्रता संग्राम की पृष्ठभूमि पर आधारित है। वत्सराज 1950, प्राचीन भारत का नायक उदयन ही वत्सराज है। तो यह थे इनके प्रमुख नाटक लक्ष्मी नारायण मिश्र जी के। फिर है भारतेंदु हरिश्चंद्र 1950, इन्हीं के नाटक हैं दशाश्वमेध मेघ 1950, भार शिव नाग क्षत्रियों का क्षत्रियों पर आधारित है। वितस्तता की लहरें उन्नीस सौ तिरपन सिकंदर और पोरस के युद्ध की घटनाओं पर आधारित है। चक्रव्यूह उन्नीस सौ चौवन, मृत्युंजय 1955 महात्मा गांधी पर आधारित है। कवि भारतेंदु 1955, जगत गुरु उन्नीस सौ अट्ठावन, वसंत धरती का हृदय उन्नीस सौ चौहत्तर, कालद्वार उन्नीस सौ चौहत्तर, गंगा द्वार उन्नीस सौ चौहत्तर, अपराजित प्रतिज्ञा का भोग, समाज के स्तंभ इब्सन के नाटक फिलर ऑफ सोसाइटी का अनुवाद है। गुड़िया का घर इब्सन के नाटक डॉल्स हाउस का अनुवाद है। एकांकी संग्रह अशोक वन, प्रलय के पंख पर, कावेरी में कमल, बलहीन, स्वर्ग से विप्लव, भगवान मनु तथा अन्य एकांकी। सभी एकांकी पौराणिक और ऐतिहासिक हैं। भगवान मनु, विधायक पराशर, याज्ञवल्क्य, कौटिल्य, आचार्य शंकर, पत्थर में प्राण, देवगिरी में ग्रहण, नारी का रंग, एक दिन, विषपान, देश के शत्रु, भूमि का भोग, कौटिल्य, विधायक पराशर, याज्ञवल्क्य, आचार्य शंकर, इनके प्रमुख नाटक और एकांकी संग्रह है। फिर है 1905 में रामकुमार वर्मा, 1905 से 1990 ईस्वी, इनके प्रमुख नाटक हैं कौमुदी महोत्सव उन्नीस सौ चौवन, विजय पर्व उन्नीस सौ चौवन, कला और कृपाण 1955, नाना फड़नवीस 1956, महाराणा प्रताप 1960, शिवाजी 1965, अशोक का शोक उन्नीस सौ सड़सठ, जौहर की ज्योति उन्नीस सौ सड़सठ, अग्निशिखा उन्नीस सौ सत्तर, जयादित्य उन्नीस सौ इकहत्तर, संत तुलसीदास उन्नीस सौ चौहत्तर, जयवर्धमान उन्नीस सौ पचहत्तर, भगवान बुद्ध उन्नीस सौ पचहत्तर, समुद्रगुप्त पराक्रमांक उन्नीस सौ अठहत्तर, सम्राट कनिष्क उन्नीस सौ अठहत्तर, स्वयंवरा उन्नीस सौ अस्सी, वत्सराज उदयन, महामेघ वाहन खारवेल, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। ऐतिहासिक नाटक हैं इनके। कौन कौन से ऐतिहासिक नाटक हैं? एकलव्य, उत्तरायण, ओ अहिल्या एकांकी संग्रह हैं। बादल की मृत्यु 1930 में, चार ऐतिहासिक एकांकी 1950 ईस्वी में, रूप रंग उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, दस मिनट नहीं का रहस्य, पृथ्वीराज की आंखें, औरंगजेब की आखिरी रात, रेशमी टाई, चारुमित्रा, सप्त किरण, कौमुदी महोत्सव, ऋतुराज, रजत रश्मि, मयूर पंख, दीपदान, काम कंदला, बापू, इंद्रधनुष, चंपक और एक्ट्रेस आदि।
फिर है 1904 में धनी राम प्रेम, उन्नीस इक्कीस नवंबर 1904 से 11 नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी, वीरांगना पन्ना 1933 इनका नाटक है। फिर 1906 में चंद्रगुप्त विद्यालंकार 1906 से उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, अशोक 1935, रेवा 1935, देव और मानव 1956, न्याय की रात 1958। एकांकी संग्रह इनके हैं कास्मोपोलिटन 1945। फिर है 1907 में जगन्नाथ प्रसाद मिलिंद 1907 से 1986, इनके नाटक हैं प्रताप प्रतिज्ञा 1929, समर्पण 1950, गौतम नंद 1952। इसके बाद है 1908 में रघुवीर सिंह, 23 फरवरी 1908 से 13 फरवरी 1991 ईस्वी। इतिहास की पहली घटना इनका एकमात्र नाटक है। किसका? रघुवीर सिंह का इतिहास की पहली नाटक। इसके बाद है 1908 में हरिकृष्ण प्रेमी, 1908 से 1974 ईस्वी। गीति नाट्य हैं इनके स्वर्ण विहान 1930, सोहनी महिवाल, सस्सी पुन्नू, मिर्जा साहिबा, हीर रांझा, दुल्ला भट्टी, देवदासी, मीराबाई। और इनके ऐतिहासिक नाटक हैं रक्षाबंधन 1934, प्रतिशोध 1937, शिवा साधना 1937, आहुति 1940, स्वप्न भंग 1940, मित्र 1945, विस्पान 1945, शपथ 1951, प्रकाश स्तंभ 1954, कीर्ति स्तंभ 1955, विदा 1958, सांपों की सृष्टि उन्नीस सौ उनसठ, संवत प्रवर्तन उन्नीस सौ उनसठ, संरक्षक 1970। सामाजिक नाटक है इनके बंधन 1940, छाया 1941, ममता 1967। पौराणिक नाटक हैं पाताल विजय 1936, अमृतपुत्री 1978। एकांकी संग्रह है मंदिर 1942, बादलों के पार 1952। तो इनके यह प्रमुख नाटक थे। अगले हैं 1910 में उपेंद्र नाथ अश्क, 14 दिसंबर 1910 से 19 जनवरी 1996। नाटक है इनके जय पराजय 1937, स्वर्ग की झलक उन्नीस सौ उनतालीस, छठा बेटा 1940, कैद और उड़ान 1943 से 1945, पैंतरे उन्नीस सौ बावन, अलग अलग रास्ते उन्नीस सौ तिरपन, आदर्श और यथार्थ उन्नीस सौ चौवन, अंजो दीदी 1955, भंवर 1961, बड़े खिलाड़ी उन्नीस सौ सड़सठ।
और इनके एकांकी संग्रह हैं पापी 1938, वेश्या 1938, लक्ष्मी का स्वागत 1938, अधिकार का रक्षक 1938, जोंक उन्नीस सौ उनतालीस, आपस का समझौता उन्नीस सौ उनतालीस, पहेली उन्नीस सौ उनतालीस, देवताओं की छाया में 1940, विवाह के दिन 1940, खिड़की 1941, सूखी डाली 1941, चमत्कार 1941, नया पुराना 1941, चरवाहे 1942, बहनें 1942, कामदा 1942, मेमुना 1942, चिलमन 1942। तो यह थे उपेंद्र नाथ अश्क के प्रमुख नाटक और एकांकी संग्रह। फिर है चुंबक 1942, इन्हीं के हैं उपेंद्र नाथ अश्क के। तौलिए 1943, पक्का गाना 1944, कैसा साब कैसी आया 1946, तूफान से पहले 1946, चरवाहे 1948, आदि मार्ग 1950, कस्बे के क्रिकेट क्लब का उद्घाटन 1950, बतसिया 1950, मस्के बाजों का स्वर्ग 1951, पर्दा उठाओ पर्दा गिराओ 1950, अंधी गली के आठ एकांकी 1956, भंवर 1961, अंधी गली के आठ एकांकी 1956, साहब को जुकाम है उन्नीस सौ चौवन से 1960 के एकांकी, प्रतिनिधि एकांकी 1950, नए रंग एकांकी 1980, मुखड़ा बदल गया 1980, 25 श्रेष्ठ एकांकी 1981 आदि। तो यह थे इनके प्रमुख नाटक और एकांकी संग्रह। फिर हैं अज्ञेय 1911 में 7 मार्च 1911 से उन्नीस सौ सतासी, उत्तर प्रियदर्शी उन्नीस सौ सड़सठ, कवि प्रिया। फिर है 1912 विष्णु प्रभाकर 1912 से 2009 ईस्वी। इनके प्रमुख नाटक हैं हत्या के बाद नव प्रभात उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, समाधि उन्नीस सौ बावन, डॉक्टर उन्नीस सौ अट्ठावन, युगे युगे क्रांति उन्नीस सौ उनहत्तर, जादू की गाय उन्नीस सौ बहत्तर, टूटते परिवेश उन्नीस सौ चौहत्तर, कुहासा और किरण 1975, टगर 1977, डरे हुए लोग 1978, वंदिनी उन्नीस सौ उन्यासी, सत्ता के आर पार 1981, अब और नहीं 1981, गांधार की भिक्षुणी 1982, समाधि का संशोधन संशोधित रूप, श्वेत कमल उन्नीस सौ चौरासी, केरल का क्रांतिकारी उन्नीस सौ सतासी, सूरदास उन्नीस सौ सत्तानवे।
प्रेमचंद के उपन्यास रंगभूमि के पात्र सूरदास को आधार बनाकर लिखित है। अब इनके एकांकी संग्रह हैं सांप और सीढ़ी, माँ का बेटा, इंसान और अन्य एकांकी 1947, अशोक तथा अन्य एकांकी 1956, प्रकाश और परछाई 1956, बारह एकांकी उन्नीस सौ अट्ठावन, दस बजे रात उन्नीस सौ उनसठ, क्या वह दोषी था, इनके विष्णु प्रभाकर के कहानी संग्रह में से है। फिर है कहानी संग्रह में ही ये रेखाएं ये दायरे उन्नीस सौ तिरसठ, ऊंचा पर्वत गहरा सागर उन्नीस सौ छाछठ, मेरे प्रिय एकांकी 1970, मेरे श्रेष्ठ रंग एकांकी 1971, तीसरा आदमी 1974, नए एकांकी 1978, डरे हुए लोग 1978, मैं भी मानव हूँ 1982, दृष्टि की खोज उन्नीस सौ तिरासी, स्वाधीनता संग्राम 1950, मैं तुम्हें क्षमा करूंगा 1986, अभया 1987। फिर है 1915 में भीष्म साहनी 1915 से 2003 ईस्वी इनका समयकाल है। हानुश इनका प्रमुख नाटक है 1977, कबीरा खड़ा बाजार में 1981, माधवी 1985, मुआवजे उन्नीस सौ तिरानवे, रंग दे बसंती चोला उन्नीस सौ अट्ठानवे, आलमगीर उन्नीस सौ निन्यानवे। इसके बाद है 1916 में अमृतलाल नागर 1916 से उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी इनका समयकाल है। इनके प्रमुख नाटक हैं युगवान युगावतार 1956, बात की बात 1974, चंदनवन 1974, चक सरदार सीढ़ियाँ और अंधेरा 1900, चक्करदार सीढ़ियाँ और अंधेरा 1977, उतार चढ़ाव 1977, नुक्कड़ पर 1981, चढ़त ना दूजो रंग 1982। फिर है 1916 में डॉक्टर शंभुनाथ सिंह 1916 से उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी इनका समयकाल है। इनके नाटक हैं धरती और आकाश। फिर है 1917 में जगदीश चंद्र माथुर 1917 से 1978 ईस्वी इनके प्रमुख नाटक हैं ओ मेरे सपने 1950 ईस्वी, कोणार्क उन्नीस सौ इक्यावन, शारदिया उन्नीस सौ उनसठ, दस तस्वीरें उन्नीस सौ बासठ ईस्वी, परंपराशील नाट्य उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी, पहला राजा उन्नीस सौ उनहत्तर, जिन्होंने जीना जाना उन्नीस सौ बहत्तर, दशरथ नंदन उन्नीस सौ चौहत्तर, रघुकुल रीति उन्नीस सौ पचासी, भोर का तारा उन्नीस सौ छियासी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, फिर है 1999 में विपिन कुमार अग्रवाल, सॉरी 1919 में विपिन कुमार अग्रवाल, 1919 से 1990, तीन अपाहिज 1960 ईस्वी, कूड़े का पीपा लोटन 1974 ईस्वी, खोए हुए की तलाश, राष्ट्र सम्राट, अपने देश में मौत एक कुत्ते की। तो यह थे इनके प्रमुख नाटक। अगले हैं 1921 में अमृत राय, 1921 से 14 अगस्त 1996। इनके प्रमुख नाटक हैं चिंदियों की एक झालर उन्नीस सौ उनसठ, शताब्दी हम लोग। फिर है 1922 में नरेश मेहता, 15 फरवरी 1922 से 2000 इनका समय काल है। इनके प्रमुख नाटक हैं सुबह से घंटे। फिर है 1922 में नरेश मेहता, 15 फरवरी 1922 से 2000 ईस्वी, सुबह के घंटे इनके प्रमुख नाटक हैं जो कि 1955 में आया था। फिर है खंडित यात्राएं 1962 में इनकी एकांकी हैं। एकांकी संग्रह में सनोबर के फूल, पिछली रात की बर्फ। इसके बाद है 1922 में लक्ष्मीकांत वर्मा, 1922 ईस्वी, तिंदुवुलम उन्नीस सौ अट्ठावन, 1922 से 2000 ईस्वी इनका समय काल है। तिंदुवलम उन्नीस सौ अट्ठावन, सीमांत के बादल उन्नीस सौ तिरसठ, अपना अपना जूता उन्नीस सौ चौंसठ, रोशनी एक नदी है उन्नीस सौ चौहत्तर, ठहरी हुई जिंदगी उन्नीस सौ अस्सी। फिर है 1923 में रांगेय राघव, 17 फरवरी 1923 से 12 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ। इनके प्रमुख नाटक हैं स्वर्ण भूमि की यात्रा, रामानुज। फिर है 1930 में विनोद रस्तोगी, 1923 ईस्वी आज़ादी के बाद नए हाथ, बर्फ की मीनार, जनतंत्र जिंदाबाद, गोपा का दान, देश के दुश्मन, फिसलन के पांव, भगीरथ के बेटे, सराय के अंदर इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है 1924 में जगदीश गुप्त, 1924 शाहबाद हरदोई दो से लेकर 2001 हरदोई इनका समय काल है। पीली दोपहर 1978 ईस्वी, कपास के फूल 1978 ईस्वी। फिर है 1924 ईस्वी में रेवती शरण शर्मा, 1 अक्टूबर 1924 इनका समय काल है। चिराग की लौ उन्नीस सौ बासठ, राजा बलि की नई कथा, अपनी धरती उन्नीस सौ तिरसठ, अंधेरे का बेटा उन्नीस सौ उनहत्तर, ना धर्म ना ईमान 1970, दीपशिखा 1973 इनके प्रमुख नाटक हैं।
फिर है 1925 में माता प्रसाद 11 अक्टूबर 1925 ईस्वी इनका समय काल है। इनके नाटक हैं अछूत का बेटा, धर्म के नाम पर धोखा, वीरांगना झलकारी बाई, वी उदा देव, देवी पासी, तड़प मुक्ति की प्रतिशोध, अंतहीन बेड़िया एकांकी संकुल है। धर्म परिवर्तन, रैदास से संत शिरोमणि गुरु रविदास, हम एक हैं सांप्रदायिक सौहार्द पर आधारित है। जातियों का जंजाल एकांकी संकुल है। दिल्ली की गद्दी पर खुसरो भंगी, दिल्ली की गद्दी पर खुसरो भंगी इनके प्रमुख एकांकी संग्रह हैं। फिर है 1925 में मोहन राकेश, 1925 से उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी आषाढ़ का एक दिन उन्नीस सौ अट्ठावन, लहरों के राजहन उन्नीस सौ तिरसठ, आधे अधूरे उन्नीस सौ उनहत्तर, पैर तले की जमीन इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1927 में कृष्ण बलदेव वैद, 27 जुलाई 1927, भूख आग है उन्नीस सौ अट्ठानवे, हमारी बुढ़िया 2000, सवाल और स्वप्न 2001, गार्डों के इंतजार में, उसके बयान, परिवार अखाड़ा, कहते हैं जिसको प्यार, मोनालिसा की मुस्कान इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1926 में धर्मवीर भारती, 25 दिसंबर 1926 से 4 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे इनका समय काल है। अंधा युग 1955 गीति नाट्य है। एकांकी नाट्य में से है नदी प्यासी थी उन्नीस सौ चौवन, नदी प्यासी थी नीली झील, आवाज का नीलिम, संगमरमर पर एक रात, सृष्टि का आखिरी आदमी। डॉक्टर धर्मवीर भारती के अंधा युग 1955 ने हिंदी गीत नाट्य परंपरा को एक नया मोड़ दिया। अंधा युग अंधा युग के अतिरिक्त सुमित्रा नंदन पंत के रजत शिखर, शिल्पी और सौवर्ण में संग्रहित गीति नाट्य, गिरिजा कुमार माथुर का कल्पांतर, गिरिजा कुमार माथुर का कल्पांतर, सृष्टि की सांझ और अन्य काव्य नाट्य में संग्रहित सिद्धांत कुमार के पांच गीति नाट्य, सृष्टि की सांझ, लोह देवता, संघर्ष, विकलांगों का देश और बादली का शाप तथा दुष्यंत कुमार के गीति नाट्य एक कंठ विस्पाई उन्नीस आदि भी विशेष उल्लेखनीय हैं। इसके बाद है 1927 में लक्ष्मी नारायण लाल, 4 मार्च 1927 से 20 नवंबर उन्नीस इनके नाटक हैं अंधा कुआं 1955, प्रमुख पात्र हैं भगवती, सूका, अलगुराजी, इंद्रनंदो, लच लचचची, मिनकू, मादा कैक्टस उन्नीस सौ उनसठ प्रमुख पात्र हैं इसके रविंद्र, मीनाक्षी, सुजाता, सुधीर, सुंदर रस उन्नीस सौ उनसठ, तीन आंखों वाली मछली 1960, सूखा सरोवर 1960, नाटक बहुरंगी 1961, नाटक तोता नैना उन्नीस सौ बासठ, रक्तमल रक्त कमल उन्नीस सौ बासठ, रात रानी उन्नीस सौ बासठ। रात रानी के प्रमुख पात्र हैं जयदेव, कुंतल, निरंजन, सुंदर सुंदरम योगी, प्रकाश नाली। दर्पण उन्नीस सौ छाछठ, दर्पण के प्रमुख पात्र हैं पूर्वी, हरिपदम, सुजान, ममता, भत्ती, डंडी, सूर्यमुख उन्नीस सौ अड़सठ, कलंकी उन्नीस सौ उनसठ, मिस्टर अभिमन्यु, मिस्टर अभिमन्यु उन्नीस सौ इकहत्तर। प्रमुख पात्र हैं मिस्टर अभिमन्यु, मिस्टर अभिमन्यु के राजन, विमल, आत्मन, गयादत्त, श्रीमती राठौर, श्री। उसके बाद कर्फ्यू 1972, प्रमुख पात्र हैं कर्फ्यू के कविता, गौतम, मनीषा, संजय, अब्दुल्ला दीवाना 1973, नरसिंह कथा 1975, व्यक्तिगत 1975, गुरु 1976, यक्ष प्रश्न 1976, एक सत्य हरिश्चंद्र 1976, संस्कार ध्वज 1976, चतुर्भुज राक्षस 1976, गंगा माटी 1977, सगुन पक्षी 1977, नाटक तोता मैना का संशोधित रूप है, सब रंग मोह भंग 1977, पंच पुरुष 1978, राम की लड़ाई उन्नीस सौ उन्यासी, कजरीवन 1980, लंका कांड उन्नीस सौ तिरासी, बलराम की तीर्थ यात्रा उन्नीस सौ तिरासी, अरुण कमल एक उन्नीस सौ चौरासी, मन्नू उन्नीस सौ पचासी इत्यादि। एकांकी संग्रह में से हैं इनके। पहला है ताजमहल के आंसू 1945, पर्वत के पीछे उन्नीस सौ बावन, नाटक बहुरूपी 1961, नाटक बहुरूपी 1964, दूसरा दरवाजा 1972, मेरे श्रेष्ठ एकांकी 1972, खेल नहीं नाटक 1978, नया तमाशा 1982। इसके बाद हैं 1927 में सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, 1927 से उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। इनके प्रमुख नाटक हैं बकरी 1974, रूपमती बाज बहादुर तथा होरी धूम मचोरी 1976, लड़ाई उन्नीस सौ उनहत्तर, लड़ाई उन्नीस सौ उन्यासी, अब गरीबी हटाओ उन्नीस सौ इक्यासी, कल भात आएगा एकांकी नाटक है। एम के रैना के निर्देशन में प्रयोग द्वारा उन्नीस सौ उन्यासी में मंचित हुआ। हवालात, इन नाटकों में सत्ता के छदम और पाखंडों का ही पर्दाफाश किया गया है। बकरी, लड़ाई, कल भात आएगा, हवालात।
उसके बाद है 1931 में मन्नू भंडारी, 3 अप्रैल 1931। इनका समयकाल है बिना दीवारों का घर 1965, महाभोज उन्नीस सौ उन्यासी। 1931 में है शरद जोशी, 21 मई 1931, उज्जैन मध्य प्रदेश, 5 सितंबर 1991 ईस्वी मुंबई तक। इनके प्रमुख नाटक हैं एक था गधा उर्फ अलादात खां 1980, अंधों का हाथी 1980। उसके बाद है 1932 में कमलेश्वर, 6 जनवरी 1932 से 27 जनवरी 2007 तक, अधूरी आवाज़, रेत पर लिखे नाम, हिंदुस्तान हमारा, इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1932 में लक्ष्मी नारायण गर्ग, 29 अक्टूबर 1932 से 32, श्री कृष्णावतार, इनका प्रमुख नाटक है। फिर है 1933 में ब्रजमोहन शाह, 1933 में नैनीताल से उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी तक प्रमुख नाटक है त्रिशंकु 1973, युद्धमन 1975, शाह पे मात 1976। फिर है 1933 में कुसुम कुमार, इनका जन्म है जो था 8 दिसंबर 1933, संस्कार को नमस्कार, ओम क्रांति क्रांति, सुनो शेफाली, दिल्ली ऊंचा सुनती है 1982, रावण लीला, मादा मिट्टी, पवन चतुर्वेदी की डायरी, सलामी मंच 1986, धन चौक उन्नीस सौ सत्तानवे इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1933 में गोविंद गोविंद चातक, 19 दिसंबर 1933, इनका प्रमुख नाटक है केकड़े काला मुंह, दूर का आकाश, पहाड़ी फूल, बांसुरी बजती रही, अंधेरी रात का सफर, अपने अपने खूंटे 1977 इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है 1933 में डॉक्टर शंकर शेष, 1933 से 1981 ईस्वी, एक और द्रोणाचार्य 1977, धरौंदा 1978, अरे मायावी सरोवर 1980, रक्तबीज बंधन, अपने अपने चेहरे, कोमल गांधार, पोस्टर फंदी, खजुराहो का शिल्पी इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है 1933 में मुद्रा राक्षस 1933 ईस्वी, तिलचट्टा, योर्स फेथफुली, मरजीवा, तेंदुआ, प्रथम स्तुति, आला अफसर उन्नीस सौ उन्यासी, गुफाएं उन्नीस सौ उन्यासी, संतोला 1980। फिर है 1935 में ज्ञानदेव अग्निहोत्री, ज्ञानदेव अग्निहोत्री 5 अगस्त 1935, नेफा की एक शाम उन्नीस सौ बासठ, माटी जागीर उन्नीस सौ चौंसठ, वतन की आबरू उन्नीस सौ छाछठ, अनुष्ठान चिराग जल उठा उन्नीस सौ अड़सठ, शुतुरमुर्ग उन्नीस सौ अड़सठ इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है 1935 में दया प्रकाश सिन्हा, 2 मई 1935 कासगंज, जिला एटा, उत्तर प्रदेश। इनके प्रमुख नाटक हैं पंचतंत्र 1960, मन के भंवर 1968, दुश्मन उन्नीस सौ उनहत्तर, अपने अपने दांव 1972, सांझ सवेरा 1974, मेरे भाई मेरे दोस्त 1971, इतिहास चक्र 1973, ओह अमेरिका 1973, कथा एक कंस की 1976, सादर आपका 1980, सीढ़ियाँ 1990, इतिहास उन्नीस सौ अट्ठानवे, रक्त अभिषेक 2005। उसके बाद है 1935 में नरेंद्र मोहन, 30 जुलाई 1935 से 23 जनवरी उन्नीस वाराणसी, उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ। उसके बाद है कहे कबीर सुनो भाई साधो उन्नीस सौ सतासी, सिंहधारी उन्नीस सौ अट्ठासी, कलंदर उन्नीस सौ इक्यानवे, no man's land no man's land उन्नीस सौ चौरानवे, अभंग गाथा 2000, मिस्टर जिन्ना 2005, हद हो गई यारो 2010, मंच अंधेरे में 2011, मालिक अंबर 2012। इसके बाद है 1936 दूधनाथ सिंह, 17 अक्टूबर 1936 सोबंथा बलिया, जो कि उत्तर प्रदेश का एक शहर है। 11 जनवरी 2018 इलाहाबाद में इनका इनकी मृत्यु हुई। इनका जो नाटक है यम गाथा 1990 ईस्वी। उसके बाद है 1936 रमेश बख्शी, 15 अगस्त 1936 देवयानी का कहना है, इनका नाटक है जो कि 1972 में आया। तीसरा हाथी 1975, वामाचार 1977, यादों के घर, छोटे नाटक, एक नाटककार, कसे हुए तार उन्नीस सौ उन्यासी, खाली जेब इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है 1937 में काशीनाथ सिंह, 1 जनवरी 1937, घो आस उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी इनका नाटक है। फिर है 1937 में गिरिराज किशोर, 8 जुलाई 1937, इनके नाटक हैं नरमेध, प्रजा ही रहने दो 1977, बादशाह बेगम गुलाम उन्नीस सौ उन्यासी, घोड़ा और घास 1980, चेहरे चेहरे किसके चेहरे उन्नीस सौ तिरासी, केवल मेरा नाम लो उन्नीस सौ चौरासी, जुर्म आयद उन्नीस सौ सतासी, काठ की तोप 2001, गांधी को फांसी दो इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है 1938 मृदुला गर्ग, 25 अक्टूबर 1938, एक और अजनबी 1978, जादू की कालीन उन्नीस सौ तिरानवे।
तीन कैदें उन्नीस सौ छियानवे, दुल्हन एक पहाड़ की उन्नीस सौ छियानवे, दूसरा संस्करण उन्नीस सौ छियानवे, अंतिम तीनों नाटक एक ही जिल्द में तीन कैदें शीर्षक से प्रकाशित हुई थी। साम दाम दंड भेद बाल नाटक है जो कि 2011 में आया। उसके बाद है उन्नीस सौ उनतालीस में नाग बोडस, उन्नीस सौ उनतालीस से 2003 ईस्वी, अम्मा तुझे सलाम, खूबसूरत बहू उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी, वसीयत उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी, दलित उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी, तोता झूठ नहीं बोलता उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी, पढ़ो फटरसी बेचो तेल दो हज़ार दो ईस्वी, टीन टप्पर कृति विकृति तीन नाटक, नर नारी उर्फ बाबा लोचन दास इनके प्रमुख नाटक हैं। फिर है उन्नीस सौ उनतालीस में गंगा प्रसाद विमल, तीन जून उन्नीस सौ उनतालीस उत्तर काशी जो कि उत्तराखंड है, आज नहीं कल इनका प्रमुख नाटक है। उसके बाद है उन्नीस सौ चालीस में डॉक्टर नरेंद्र कोहली, छः जनवरी उन्नीस सौ चालीस इनके प्रमुख नाटक हैं कहे कबीर सुनो भाई साधो उन्नीस सौ सतासी, सींदधारी उन्नीस सौ अट्ठासी, कलंदर उन्नीस सौ इक्यानवे, नो मैंस लैंड उन्नीस सौ चौरानवे, अबंग गाता दो हज़ार, मिस्टर जिन्ना दो हज़ार पाँच, हद हो गई यारो दो हज़ार दस, मंच अंधेरे में दो हज़ार ग्यारह, मालिक अंबर दो हज़ार बारह। उसके बाद है उन्नीस सौ इकतालीस में सुरेंद्र वर्मा उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी, द्रौपदी उन्नीस सौ बहत्तर, सेतुबंध उन्नीस सौ बहत्तर, नायक खलनायक विदूषक उन्नीस सौ बहत्तर, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक उन्नीस सौ पचहत्तर, आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर, छोटे सैयद बड़े सैयद उन्नीस सौ बयासी, एक दूनी एक उन्नीस सौ सतासी, शकुंतला की अंगूठी उन्नीस सौ नब्बे, कैदे हयात उन्नीस सौ तिरानवे। इसके बाद है उन्नीस सौ बयालीस में मणिम मणिम मणि मधुकर नौ सितंबर उन्नीस सौ बयालीस प्रमुख नाटक हैं रस गंधर्व उन्नीस सौ पचहत्तर, बुलबुल सराय उन्नीस सौ अठहत्तर, दुलीरी दुलारी बाई उन्नीस सौ अठहत्तर, खेला पोलमपुर उन्नीस सौ उन्यासी, हे बोधि वृक्ष एक तारे की आंख उन्नीस सौ अस्सी, इलायची बेगम एकांकी संग्रह है सलवटों में संवाद। फिर है उन्नीस सौ बयालीस में स्वदेश दीपक उन्नीस सौ बयासी उन्नीस सौ बयालीस नाटक है नाटक बाल भगवान उन्नीस सौ नवासी, कोर्ट मार्शल उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी, वर्ग जाति भेद पर आधारित है। जलता हुआ रथ उन्नीस सौ अट्ठानवे, सबसे उदास कविता उन्नीस सौ अट्ठानवे, काल कोठरी उन्नीस सौ निन्यानवे। फिर है उन्नीस सौ तिरालीस में रामेश्वर प्रेम, तीन अप्रैल उन्नीस सौ तिरालीस प्रमुख नाटक हैं चारपाई, राजा नंगा है, कालपत्र, अज्ञात घर, अंतरंग कैंप, लोमड़ वश लोमड़ वेश उन्नीस सौ अस्सी, शस्त्र संतान उन्नीस सौ संतानवे।
फिर है 1945 में नंदकिशोर आचार्य, 31 अगस्त 1945। नाटक है देहांतर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी, पागल घर उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी, हस्तिनापुर, जिल्ले सुबहानी, जूते, गुलाम बादशाह उन्नीस सौ बयानवे ईस्वी, किमिदम यक्षम, सभी नाटक संग्रह है इनके किमिदम यक्षम के नाम से। फिर है 1945 में प्रताप सहगल, 10 मई 1945, रंग बसंती उन्नीस सौ चौरासी, मौत क्यों रात भर नहीं आती उन्नीस सौ अट्ठासी, अन्वेषक उन्नीस सौ बयानवे, चार रूपांत उन्नीस सौ बानवे और नहीं कोई अंत उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। इसके बाद है 1946 में मृणाल पांडे, 26 फरवरी 1946, जो राम रची राखा उन्नीस सौ इक्यासी, मौजूदा हालात को देखते हुए उन्नीस सौ उन्यासी, आदमी को मछुआरा नहीं था उन्नीस सौ तिरासी, शर्मा जी की मुक्ति कथा दो हज़ार दो। उन्नीस सौ छियालीस सुशील कुमार सिंह, तीन नवंबर उन्नीस सौ छियालीस, बापू की हत्या हजारवीं बार, अंधेरे के राही, सिंहासन खाली है उन्नीस सौ चौहत्तर, नागपाश यारों के यार। फिर है उन्नीस सौ अड़तालीस में सुधा अरोड़ा, चार अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस, एकांकी है, एकांकी संग्रह है रचेंगे हम साझा इतिहास, कम से कम एक दरवाज़ा दो हज़ार पंद्रह। फिर है उन्नीस सौ उनचास में मोहनदास नैमिषाराय, पाँच सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, अदालत नामा, डेढ़ इंच मुस्कान, इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद है उन्नीस सौ उनचास में राजेश जैन, सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनचास, चिमनी चोगा, वायरस उन्नीस सौ चौरानवे, मथुरा मथुरा प्रसाद बाप बासठ वर्षीय, केसरबाई मथुरा प्रसाद की पत्नी पचपन वर्षीय, धीरज मथुरा प्रसाद का इकलौता पुत्र पैंतीस वर्षीय, रजनी धीरज की सुंदर पत्नी तीस वर्षीय, कल्पना पहली बेटी विवाहित, रंजना दूसरी बेटी विवाहित, वंदना तीसरी बेटी अविवाहित, संवेदना चौथी बेटी अविवाहित, अतुल रंजना का पति, कंपनी एग्जीक्यूटिव संजय कल्पना का पति विपुल, रंजना अतुल का पुत्र, अंकिता रंजना अतुल की पुत्री, चिंदी मास्टर, वायरस, कोयला चला, हंस की चाल, विश्वंश उन्नीस सौ निन्यानवे। फिर है उन्नीस सौ अट्ठानवे में मीराकांत उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ अट्ठावन में मीराकांत उन्नीस सौ अट्ठावन श्रीनगर। इनके प्रमुख नाटक हैं इहा मरगर, नेपथ्य राग, भुवनेश्वर दर भुवनेश्वर, कंधे पर बैठा था शाप, श्वेता न तो दृश्यते, काली बर्फ, मेघ प्रश्न, बहती व्यथा, सतीसर, हुमा को उड़ जाने दो, अंत हाजिर हो, पुनरपि दिव्या, नाट्य रूपांतरण है, बाबूजी की थाली, नुक्कड़ नाटक है, नेपथ्य राग, अंत हाजिर है।
तो दोस्तों, यह थे नाटक, प्रमुख नाटक, संपूर्ण नाटकों का संग्रह पार्ट एक और दो। अगर आपने पहला नहीं देखा है तो इस वीडियो, इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उसे देख सकते हैं। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करिए, अपने सुझाव भेजिए और इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।